तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है mini attempt e classes channel पर। तो जैसा कि आप जानते हैं कि Mini Attempt e-Classes एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको एनाटॉमी फिजियोलॉजी के रेगुलर क्लासेस मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूं। तो इससे पहली जो प्रीवियस क्लास थी उसमें मैंने आपको दो सौ छह हड्डियों के नाम याद कराए थे। तो इससे मेरी जिम्मेदारी ये बनती है कि मैं अब आपको उन हड्डियों से रिलेटेड Joints, हमारे शरीर में पाए जाने वाले विशेष जो Joints हैं उनको मैं आपको याद कराऊं। ठीक है, तो क्लास की आज शुरुआत करते हैं और क्लास की शुरुआत करने से पहले एक थॉट के साथ में आज हम क्लास शुरू करेंगे। तो वो थॉट आपको आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, बहुत ही सुंदर सा, बहुत ही प्यारा सा थॉट है, तो जरा गौर से सुनिएगा। कोई काम तब तक ही असंभव लगता है, ध्यान से सुनना, कोई भी काम तब तक असंभव लगता है जब तक उसको किया ना जाए। ठीक है, हम किसी भी काम को जब तक नहीं करते हैं तब तक ही वो असंभव लगता है, अन्यथा वो काम बहुत इजी है। ऐसे समझिए कि अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे वो छोटा एग्जाम हो चाहे बड़ा एग्जाम हो, अगर आपको मेहनत के साथ में उसको कंटिन्यू करते रहे, सिर्फ सोचने से काम नहीं चलेगा, आपको उसमें मेहनत करनी पड़ेगी, अपना टाइम देना पड़ेगा, अपने आप को झोंकना पड़ेगा, तब आपको उसका रिजल्ट मिलेगा, तब आपको उसका फल मिलेगा। तो ध्यान रखिएगा, कोई भी काम असंभव नहीं है, हर काम को हम पॉसिबल कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की क्लास। तो आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, आज हम पढ़ने वाले हैं Joints के बारे में। तो पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि Joints क्या होते हैं, जॉइंट की डेफिनेशन क्या है। तो जॉइंट की डेफिनेशन क्या है? A junction at which two or more bones are articulate with each other. तो जॉइंट क्या है? जॉइंट को हम हिंदी में संधि कहते हैं और संधि मीन्स होता है जोड़। तो जहां जिस पॉइंट पर दो या दो से अधिक, क्या जिस पॉइंट पर दो या दो से अधिक हड्डियां आपस में जुड़ती हैं, आपस में ज्वाइन होती हैं, उस पॉइंट को, उस जगह को, उस जंक्शन को हम जॉइंट कहते हैं। ठीक है, तो जहां दो या दो से अधिक हड्डियां जुड़ती हैं उसे हम जॉइंट कहते हैं। तो चलिए आगे पढ़ते हैं हम classification ऑफ Joints के बारे में। अगली हेडिंग आपको दिखाई दे रही होगी। आज हम स्पेशली इस classification को पढ़ने के लिए आज हम आए हैं इस क्लास में। तो classification ऑफ Joints हम तीन प्रकार से करते हैं। हमारी बॉडी के अंदर, ऑल ओवर बॉडी के अंदर जितने भी Joints हैं उनका classification थ्री टाइप से किया गया है। पहला है स्ट्रक्चरल classification. पहला क्या है? स्ट्रक्चरल classification, जिसमें हम अकॉर्डिंग टू स्ट्रक्चर Joints को बांटते हैं। ठीक है, दूसरा classification है अकॉर्डिंग टू फंक्शन।
ऐसा classification जिसमें हम कार्यों के अनुसार, फंक्शंस के अकॉर्डिंग हम Joints को बांटते हैं। और तीसरा आता है रीजनल, जगह के अनुसार। रीजनल मीन्स जगह के अनुसार Joints कहाँ कहाँ और कितने प्रकार के होते हैं वो हम पढ़ेंगे रीजनल classification में। ठीक है, तो चलिए अब एक एक करके इनकी शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे स्ट्रक्चरल classification ऑफ joint. क्या पढ़ने वाले हैं? Structural classification of joint. हाँ, एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको सभी Joints याद करने हैं तो इस क्लास को बिना स्किप किए पर पूरी देखिए, तो 100% मैं ये गारंटी देता हूं कि आपको आज Joints याद हो जाएंगे। ठीक है, तो स्ट्रक्चरली Joints को हम क्लासीफाई कैसे करते हैं? हम तीन तरह से इसको क्लासीफाई करते हैं स्ट्रक्चरली। पहला आता है Fibrous joint. फर्स्ट कौन सा आपको जो दिखाई दे रहा है ये है Fibrous joint. दूसरा आपको दिखाई दे रहा होगा Cartilaginous joint, और तीसरा इसका classification होता है synovial joint. ठीक है, कौन से हैं तीन, याद करिए। सबसे पहला है Fibrous joint, दूसरा है Cartilaginous joint और तीसरा है synovial joint. अब एक एक करके इनके ऊपर बात करेंगे। तो देखिए आपकी स्क्रीन पे आया होगा Fibrous joint. तो Fibrous joint क्या है? It is the type of joint, क्या है? It is the type of joint that articulating surface is connected by fibrous tissue. अगर आपने टिश्यू पढ़े हैं तो टिश्यू के अंदर Fibrous tissue वे टिश्यू होते हैं जो हमें मजबूती प्रदान करते हैं। तो Fibrous tissue से जो आर्टिकुलेशन बोन्स का होता है, जो बोन्स Fibrous tissue के द्वारा जुड़ी हुई होती हैं, उस joint को हम Fibrous joint कहते हैं। क्या कहते हैं? Fibrous joint. और सबसे मुख्य बात जिसको आपको अंडरलाइन करके लिखना है, नोट करके लिखना है कि no movement are possible in this type of joint. ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कि उस joint का नाम बताइए जिसमें कोई भी मूवमेंट पॉसिबल नहीं होता, तो उसका करेक्ट आंसर, उसका सही आंसर होगा Fibrous joint. इसमें कोई भी मूवमेंट नहीं होता। अब बात आती है इसके उदाहरण की, तो Fibrous joint का उदाहरण है सबसे पहला सुचर ऑन स्कल। आप नीचे डायग्राम में देख सकते हैं, मैंने आपको डायग्राम में दिखाने की कोशिश की है। सुचर, कोरोनल सुचर इसमें मैंने दिखाया है डायग्राम में। सुचर क्या होते हैं? हमारी जो खोपड़ी है, स्कल है, उसकी क्रेनियल बोन्स sutures के द्वारा ही आपस में जुड़ी हुई होती हैं। तो sutures ऑन स्कल ये फाइब्रस का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। फिर उसके बाद में सेकंड एग्जाम्पल आता है, आपकी स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा होगा सेकंड एग्जाम्पल सिंडसमोसिस। ठीक है, ये सिंडसमोसिस वर्ड लिया गया है सिंडसमोस से, जिसका मतलब होता है, जिसका अर्थ होता है लिगामेंट। लिगामेंट मीन्स क्या होता है? जो बोन्स को जोड़ते हैं। याद रखना, लिगामेंट मीन्स क्या होता है? ऐसी संरचनाएं, ऐसी स्ट्रक्चर जो बोन्स को जोड़ने का काम करती हैं, उन्हें हम लिगामेंट्स कहते हैं। ठीक है, तो in this joint bone are united by, भाई सिंडसमोसिस में क्या होता है, बोन्स यूनाइटेड होती हैं, जुड़ी हुई होती हैं बाय द फाइब्रस मेम्ब्रेन। उस फाइब्रस मेम्ब्रेन का नाम होता है इंटरओसियस मेम्ब्रेन। और ये इंटरओसियस मेम्ब्रेन का जॉइंट हमें रेडियो अल्नर जॉइंट में, जब रेडियस और अल्ना आपस में जुड़ती हैं, आप नीचे डायग्राम में देख सकते हैं, रेडियस और अल्ना जब आपस में जुड़ती हैं तो उनके बीच में एक स्पेशल लेयर होती है, उस लेयर को हम इंटरओसियस मेम्ब्रेन कहते हैं, ये उसके द्वारा जुड़ी हुई होती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, अब आता है तीसरा उदाहरण गोम्फोसिस। तीसरा क्या है? गोम्फोसिस। गोम्फोसिस वर्ड लिया गया है गम्स से और टूथ से। तो ऐसा जॉइंट जो गम्स और टूथ, हमारे हमारे दांत और हमारे मसूड़ों के बीच में पाया जाता है, उसे हम गोम्फोसिस कहते हैं। और गोम्फोसिस जॉइंट ही फाइब्रस का एग्जाम्पल है। आपने कभी देखा है, आपने नोटिस भी किया होगा कि जब आप छोटे थे और बड़े होने तक आपने ये नोटिस किया होगा प्रॉपर कि हमारे दांत कभी हिलते नहीं हैं। हम कोई भी चीज़ खाएं, कोई भी चीज़ पिएं तो हमारे दांत हिलते हैं क्या? नहीं हिलते। हिलते कब हैं? जब वो टूटते हैं। तो याद रखिएगा कि ना तो हमारे स्कल के सुचर कभी मूवमेंट करते हैं क्योंकि ये फाइब्रस जॉइंट है, ना गोम्फोसिस माने हमारे टूथ और दांत के बीच के कभी भी जॉइंट कोई भी मूवमेंट नहीं करते। जब इनके अंदर मूवमेंट होगा तो ये ब्रेक हो जाएंगे, टूट जाएंगे। ठीक है, क्लियर होगा फाइब्रस जॉइंट। चलिए अब दूसरा जॉइंट पढ़ेंगे हम, कार्टिलेजिनस जॉइंट। अगला जॉइंट है कार्टिलेजिनस जॉइंट। नाम से क्लियर हो रहा है कार्टिलेजिनस जॉइंट, ऐसा जॉइंट जिसमें कार्टिलेजेस उपस्थित होती हैं, कार्टिलेजेस पाई जाती हैं। ठीक है, तो ये दो तरह से क्लासीफाई किया जाता है कार्टिलेजिनस जॉइंट, पहला प्राइमरी और दूसरा सेकेंडरी। ठीक है, तो अब एक एक करके हम बात करते हैं कि प्राइमरी क्या है और सेकेंडरी क्या है। पहले बात आती है प्राइमरी कार्टिलेजिनस जॉइंट की। ठीक है, प्राइमरी कार्टिलेजिनस जॉइंट, मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूं कि प्राइमरी कार्टिलेजिनस जॉइंट को हम हाइलाइन कार्टिलेज जॉइंट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Hyaline cartilages joint. तो ये क्या होते हैं? ऐसे जॉइंट जिनमें बोन्स यूनाइट करती हैं बाय द हाइलाइन कार्टिलेज। तो सामने लिखा हुआ है आपके कि the bones are united by hyaline cartilage. Specialised cartilages होती हैं जिनके द्वारा बोन्स आपस में जुड़ी हुई होती हैं। आप नीचे देख भी सकते हैं डायग्राम में आपको दिखाया गया है कि जो हमारी स्टर्नम है जो कि बिल्कुल बीचों बीच में पाई जाती है, उससे हमारी रिब्स जुड़ी हुई होती हैं by the special cartilage known as hyaline cartilage. ठीक है, और इसमें आपको दिखाई दे रहा होगा कि इसमें कोई भी मूवमेंट पॉसिबल नहीं होता, इसमें कोई भी मूवमेंट पॉसिबल नहीं होता। ठीक है, चलिए अब बात आती है सेकेंडरी कार्टिलेजिनस जॉइंट की। भाई हमने प्राइमरी पढ़ ली है, प्राइमरी को हम हाइलाइन कार्टिलेजिनस जॉइंट भी कहते हैं। अब बात आती है सेकेंडरी की, तो सेकेंडरी में क्या आता है, it is also called fibrocartilaginous joint. इनको हम फाइब्रोकार्टिलेजिनस जॉइंट भी कहते हैं। And bones are united by स्ट्रॉन्ग फाइब्रस टिश्यू और fibrocartilage. इसमें क्या होता है, हमारी हड्डियां, हमारी बोन्स स्ट्रॉन्ग फाइब्रस टिश्यू और fibrocartilage से अटैच होती हैं, जुड़ी हुई होती हैं। इसका उदाहरण होता है सिम्फाइसिस प्यूबिस और इंटरवर्टिब्रल डिस्क जॉइंट। तो दो वर्टिब्रा, दो वर्टिब्रा जो कि रीढ़ की हड्डियां बनाती हैं, तो दो वर्टिब्रा के बीच में जो परस्पर मेम्ब्रेन पाई जाती है, परस्पर जो डिस्क पाई जाती है, आप नीचे डायग्राम में देख सकते हैं, उसे हम इंटरवर्टिब्रल डिस्क कहते हैं, जो कि एक कार्टिलेजिनस जॉइंट का उदाहरण है। ठीक है, दूसरा इसका उदाहरण है सिम्फाइसिस प्यूबिस का जॉइंट। ये सिम्फाइसिस प्यूबिस का जॉइंट कहाँ होता है? ये हमारी हिप बोन का सामने वाला जो पार्ट है, प्यूबिस पार्ट, जब प्यूबिस पार्ट आपस में दोनों प्यूबिस पार्ट जुड़ते हैं तो एक cartilage के द्वारा जुड़ते हैं, इसीलिए इसको हम कार्टिलेजिनस जॉइंट कहते हैं। इनमें स्लाइटली मूवेबल जॉइंट होते हैं, बहुत ही कम या ना के बराबर या कभी-कभी इनमें मूवमेंट होते हैं। इस बात को याद रखिएगा, नोट कर लो इस बात को। चलिए आगे, अब बात आती है सबसे इंपॉर्टेंट जॉइंट जिसका नाम है synovial joint. क्या नाम है इसका? Synovial joint. ये क्या है? ये मोस्ट कॉमन जॉइंट होता है हमारे पूरे शरीर में। अगर हम स्टडी करें तो सबसे ज़्यादा जो जॉइंट उपस्थित हैं वो synovial joint हैं। ठीक है, अभी मैं अब जब आपको आगे पढ़ाऊंगा तो आपको खुद पता चल जाएगा, खुद आपको यकीन हो जाएगा कि क्यों मैं ये बात कह रहा हूँ कि synovial joint सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। ठीक है, तो इस बात को नोट कर लेना कि ये मोस्ट कॉमन जॉइंट है और मोस्ट मूवेबल जॉइंट है। सबसे ज़्यादा फ्रीली मूवेबल जॉइंट हमारे शरीर के यही है। मैंने आपको बताया था मूवमेंट्स के बारे में कि fibrous joint movement नहीं करते, कार्टिलेजिनस स्लाइटली मूवेबल होते हैं और synovial joint freely मूवेबल होते हैं। ठीक है, चलिए उसके बाद में अब इसकी डेफिनेशन की बात करें तो they are called synovial joint because they are line with the synovial membrane and it contain lubricating fluid called synovial fluid. तो जितना भी ये लिखा हुआ है इसका सीधा सीधा अर्थ ये है कि synovial joint ऐसे जॉइंट होते हैं जिनके अंदर आर्टिकुलेटिंग सरफेस पर, आर्टिकुलेटिंग सरफेस माने दो जुड़ने वाली हड्डियां, उनकी सतह, उनकी सतह पर जो साइनोवियल मेम्ब्रेन है उसकी कवरिंग पाई जाती है। किसकी कवरिंग पाई जाती है? साइनोवियल मेम्ब्रेन की कवरिंग पाई जाती है। उसी से synovial cavity बनती है और उस कैविटी के अंदर स्पेशलाइज्ड फ्लूइड भरा हुआ होता है, उसे हम synovial fluid कहते हैं। क्या कहते हैं उसे हम? Synovial fluid. क्योंकि synovial membrane is a serous membrane. इस पॉइंट को नोट कर लो फटाफट से कि synovial membrane is a serous membrane. Serous membrane कौन सी होती है? ऐसी मेम्ब्रेन जो किसी भी फ्लूइड को सीक्रेट करने का काम करती हैं। क्लियर? चलिए अब नेक्स्ट बात करते हैं हम।
इनके टाइप्स की। तो types of synovial joint, synovial joint के लगभग सिक्स टाइप्स होते हैं। छह प्रकार से इनको बांटा गया है, छह प्रकार से इनको क्लासीफाई किया गया है, जिसमें से पहला टाइप आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। दूसरा प्रकार है इसका हिंज जॉइंट। याद करना, इन छहों के नाम याद होने चाहिए आपको बिल्कुल उंगलियों पर, क्योंकि ये छहों के नाम आपसे पूछे जाते हैं और आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन आता है Joints के ऊपर, ठीक है। तो बॉल एंड सॉकेट जॉइंट, दूसरा हिंज जॉइंट, तीसरा पाइवोट जॉइंट, चौथा कॉन्डिलॉइड या इलिप्सॉइड जॉइंट। चौथा कौन सा है? कॉन्डिलॉइड या इलिप्सॉइड जॉइंट। पांचवा है सैडल या सेलर जॉइंट और छठवां है प्लेन जॉइंट। तो ये सभी Joints आपको याद होनी चाहिए। चलिए अब एक एक करके ये सुंदर से इन Joints को हम याद करते हैं। बड़े सुंदर से इनके डायग्राम होते हैं, बहुत इजीली याद हो जाते हैं अगर आप रेगुलर याद करेंगे तब, ठीक है। कोई भी काम मैंने भी आपको बताया असंभव तभी है जब तक आप उसे नहीं करते, करने लग गए तो संभव हो जाएगा, ठीक है। तो बॉल एंड सॉकेट जॉइंट सबसे पहले आता है बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। नाम से ही क्लियर हो रहा है कि एक तरफ बॉल और एक तरफ सॉकेट, ठीक है। ये फ्रीली मूवेबल जॉइंट होते हैं। In this joint one articular surface is spherical और ball like and other articular surface is cup like. ऐसे समझिए कि ये मेरा जो हाथ है, ये बॉल लाइक स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है, बॉल जैसी, और ये कप जैसी कैविटी है, तो ये दोनों इसमें फंसते हैं। ये जॉइंट बनता है बॉल एंड सॉकेट जॉइंट, जो आपको नीचे, आपके नीचे सबसे नीचे की तरफ आपको डायग्राम दिखाई दे रहा है कि इधर की तरफ के ह्यूम, जो हमारी पैर की हड्डी है जिसको हम फीमर कहते हैं, और hip बोन, उन दोनों के बीच में ये जॉइंट बनता है, उसे हम क्या कहते हैं? Hip joint. तो hip joint का मैंने आपको नीचे एग्जाम्पल दिया है, नीचे hip joint का डायग्राम दिखाया है। तो इसमें हेड जो होता है, हिप, हमारी फीमर का जो हेड होता है वो एसिटाबुलम कैविटी में, hip बोन की एसिटाबुलम कैविटी में फंसता है। उसी जॉइंट को हम बॉल एंड सॉकेट जॉइंट कहते हैं। चारों दिशाओं में ये गति कर सकता है, ठीक है। तो इसका उदाहरण क्या हुआ, एक तो हमारा shoulder जॉइंट, कंधे वाले जो जॉइंट हैं ये shoulder जॉइंट, और हमारे जो पैर के अंदर पाए जाने वाले कमर वाले जॉइंट जिनको हम hip जॉइंट कहते हैं, ठीक है। तो ये बॉल एंड सॉकेट का उदाहरण है। चलिए नेक्स्ट, दूसरा जॉइंट है हिंज जॉइंट। कौन सा? हिंज। हिंज मीन्स होता है कब्जे। किवाड़ में कब्जे देखें ऐसे ही, तो किवाड़ अगर आप खोलोगे तो सिर्फ दो ही दिशा में गति कर सकता है, या तो आगे या पीछे, या वन प्लेन में, ओनली वन प्लेन में गति कर सकता है। इसलिए hinge joint only single plane में गति करते हैं, इस बात को आप याद रखिएगा। और ये होते क्या हैं, in this type of joint movement are takes place only one plane. तो हिंज जॉइंट वह जॉइंट होते हैं जिनमें मूवमेंट सिर्फ एक ही प्लेन में होता है। उदाहरण के लिए मूवमेंट दो होते हैं इसमें, फ्लेक्शन और एक्सटेंशन। गौर से मेरे हाथ को देखिएगा, ये मेरा हाथ इस समय सीधा है, मैंने ऐसे मोड़ लिया तो इसे हम कहते हैं फ्लेक्शन, यानी bending of any body part is known as flexion. और खोलने को हम एक्सटेंशन कहते हैं, फ्लेक्शन एक्सटेंशन, फ्लेक्शन एक्सटेंशन। तो फ्लेक्शन एक्सटेंशन का मूवमेंट ही इसमें पॉसिबल है। इसका उदाहरण मैंने आपको दिया है elbow joint और नी जॉइंट। क्या दिया है? Elbow joint और नी जॉइंट। Elbow joint, ये कोनी वाला जो जॉइंट है इसे हम elbow joint कहते हैं। आप गौर से देख रहे होंगे इसमें सिर्फ दो ही मूवमेंट हो सकते हैं। आप ऐसा तो नहीं है इसको पीछे ले जाए, नहीं ले जा सकते। आपके सिर्फ दो ही मूवमेंट होंगे, फ्लेक्शन या एक्सटेंशन। ऐसे ही घुटने में भी फ्लेक्शन और एक्सटेंशन सिर्फ दो ही मूवमेंट होते हैं। नीचे मैंने आपको एग्जांपल में डायग्राम भी दिखाया है, नी जॉइंट का डायग्राम। किसका? नी जॉइंट का, जिसमें फीमर है, टिबिया है, पटेला है, ये सब आपस में जुड़ते हैं, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट, अब आता है पाइवोट जॉइंट। तीसरा प्रकार है जॉइंट का pivot joint. In this type of joint a rounded process of bone round on ring. होता क्या है इसमें कि एक राउंडेड रिंग टाइप की, एक राउंडेड रिंग टाइप की बोन की स्ट्रक्चर दूसरी के ऊपर घूमती है। ये बनता है सुपीरियर रेडियो अल्नर जॉइंट। इसका सबसे मुख्य उदाहरण क्या है? सुपीरियर रेडियो अल्नर जॉइंट। ठीक है, रेडियस और अल्ना के जो जॉइंट होते हैं उनमें ये पाइवोट जॉइंट बनता है। नीचे आप डायग्राम में देख सकते हैं रेडियस और अल्ना आपस में जुड़ी हुई हैं, तो कौन सा जॉइंट बनता है उनके हेड में? वो बनता है पाइवोट जॉइंट। तो याद रखना pivot joint radio ulnar joint इसका उदाहरण है, पाइवोट का उदाहरण है रेडियो अल्नर जॉइंट। इसमें ओनली रोटेशन होता है। रोटेशन मीन्स घूमना, गोल गोल घूमना, जैसे पृथ्वी घूमती है तो रोटेशन कहते हैं उसे। ऐसे ही हमारी अल्ना के ऊपर कौन घूमता है? रेडियस। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, अब बात आती है फोर्थ नंबर का जॉइंट, फोर्थ classification जो कि साइनोवियल का है, कॉन्डिलॉइड या एलिप्सॉइड जॉइंट। अगला कौन सा जॉइंट है? कॉन्डिलॉइड या इलिप्सॉइड जॉइंट। ठीक है, तो वन आर्टिकुलर सरफेस, इसको ध्यान से सुनिएगा, इसमें होता क्या है कि एक आर्टिकुलर सरफेस कॉनकेव होती है, कॉनकेव मीन्स धसा हुआ, ठीक है, और अनदर is convex. तो एक आर्टिकुलर सरफेस तो होती है कॉनकेव, ठीक है, कॉनकेव, कॉनकेव माने ऐसे धसा हुआ, ठीक है, और एक होती है उभरी हुई, इस तरीके से उभरी, तो ये आपस में इस तरीके से जुड़ती हैं, तो इसे हम क्या कहते हैं? कॉन्डिलॉइड या एलिप्सॉइड जॉइंट। अब इसका उदाहरण क्या है? तो इसका उदाहरण है रिस्ट जॉइंट। क्या है इसका उदाहरण? रिस्ट जॉइंट, कलाई का। जिस जगह हम घड़ी बांधते हैं उसे हम रिस्ट कहते हैं। तो रिस्ट के बीच में जो जॉइंट बनता है, जो रिस्ट जॉइंट बनता है, हमारी रेडियस अल्ना और कार्पल्स के बीच में जो जॉइंट बनते हैं वो कॉन्डिलॉइड या एलिप्सॉइड जॉइंट का उदाहरण है। और इसमें मूवमेंट, चार तरह के मूवमेंट पॉसिबल होते हैं हमारे रिस्ट जॉइंट में। एक हो सकता है फ्लेक्शन, एक्सटेंशन, एबडक्शन और अडक्शन। ठीक है, चार मूवमेंट हो सकते हैं इसमें, फ्लेक्शन, एक्सटेंशन, एबडक्शन, अडक्शन। तो आप देख सकते हो फ्लेक्शन, एक्सटेंशन, एबडक्शन, अडक्शन, तो ये चार तरह के मूवमेंट इसमें पॉसिबल हैं। ठीक है, तो याद रखना कॉन्डिलॉइड का उदाहरण क्या है? रिस्ट जॉइंट। चलिए आगे, नेक्स्ट आता है सैडल या सेलर जॉइंट। अगला कौन सा है? सैडल या सेलर जॉइंट। इसमें क्या होता है? Articular surface is concavo convex. इसमें आर्टिकुलर सरफेस कॉन्केवो कॉन्वेक्स होती है, माने सैडल लाइक होती है। किस तरह की होती है? सैडल लाइक। आप नीचे उदाहरण देख सकते हैं, मैंने आपको एग्जांपल दिया है कार्पो मेटाकार्पल जॉइंट का। किसका उदाहरण दिया है? कार्पो मेटाकार्पल जॉइंट का, और ये इसी का उदाहरण है। कार्पो मेटाकार्पल जॉइंट क्या है? हमारी कलाई में पाई जाने वाली कार्पल्स और ये हथेली की मेटाकार्पल्स, ये दोनों जुड़ करके आपस में बनाती हैं कार्पो मेटाकार्पल जॉइंट, जो कि सैड, सैडल जॉइंट या सेलर जॉइंट का उदाहरण है। इसमें लेकिन मूवमेंट सभी हो सकते हैं, flexion, extension, abduction, adduction, rotation, सभी मूवमेंट पॉसिबल हैं, सभी मूवमेंट हो सकते हैं, याद रखना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अब आते हैं छठवें नंबर का जॉइंट, प्लेन जॉइंट। छठवें नंबर का जॉइंट कौन सा है? Plane joint. इसमें क्या होगा? In this type of joint both articular surface is flat. इसकी क्या खासियत है? इसकी खासियत है कि दोनों ही सरफेस फ्लैट होती हैं। दोनों सरफेस फ्लैट कैसे? आप नीचे डायग्राम में देख सकते हैं। एक तो हमारी क्लेविकल, क्लेविकल का लेटरल पार्ट फ्लैट होता है। दूसरा ये जॉइंट बनता है हमारा स्कैपुला के एक्रोमियन प्रोसेस से, वो भी फ्लैट होता है। तो ये दोनों जब फ्लैट पार्ट आपस में ऐसे जुड़ जाते हैं तो ये जॉइंट बनता है प्लेन जॉइंट, ठीक है। कौन सा जॉइंट बनता है? प्लेन जॉइंट बनता है, जो कि एक्रोमिनो क्लेविकुलर जॉइंट इसका उदाहरण है, ठीक है। तो ये हमने थ्योरेटिकली पढ़ लिया सारे जॉइंट्स के बारे में, लेकिन मैं अब आपको फटाफट से प्रैक्टिकली बता देता हूँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात कि ये सभी जॉइंट, जितने भी synovial joint मैंने बताए, वो हमारे हाथ में ही उपस्थित हैं। इसको याद करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है, आप अपने हाथ को देख लीजिए और लाइन वाइज इसको देख लीजिए, आपको याद हो जाएगा कि कौन से जॉइंट कौन से हैं। तो इसको ट्रिक को आप याद रखना हमेशा। देखिए ये हमारा सबसे पहला जॉइंट है shoulder joint. कौन सा? Shoulder joint, जो कि बॉल एंड सॉकेट जॉइंट का उदाहरण है, ठीक है। दूसरा हमने पढ़ा था हिंज जॉइंट। दूसरा उदाहरण को क्या पढ़ा था हमने? दूसरा जॉइंट हिंज जॉइंट, जिसका उदाहरण था elbow joint, ये भी हाथ में ही है। उसके बाद में अगला जॉइंट आता है पाइवोट जॉइंट। कौन सा जॉइंट? Pivot joint. तो वो पाइवोट जॉइंट कहाँ बनता है? हमारे सुपीरियर रेडियो अल्नर जॉइंट। तो रेडियस और अल्ना जहां जुड़ती हैं ऊपर की तरफ एल्बो के पास में ही, elbow joint के पास में ही, क्योंकि इसमें एक दूसरे के ऊपर बोन रोटेट होती हैं, गति करती हैं, तो वो पाइवोट जॉइंट का उदाहरण है, ठीक है। उसके बाद में अगला जॉइंट आता है कॉन्डिलॉइड या एलिप्सॉइड जॉइंट। तो कॉन्डिलॉइड या एलिप्सॉइड जॉइंट का उदाहरण होता है रिस्ट जॉइंट। कौन सा? Wrist joint. तो ये हो गया कॉन्डिलॉइड एंड एलिप्सॉइड जॉइंट। फिर आता है हमारा सैडल या सेलर जॉइंट। तो सैडल या सेलर जॉइंट कौन सा है? कलाई की हड्डियां यानी कार्पल्स और मेटाकार्पल के बीच में, ठीक है। यहां तक हो गया। अब हमें दोबारा से लौट के ऊपर जाना है, तो ऊपर की तरफ क्लेविकल और क्लेविकल और स्केपुला के बीच में जो बनने वाला जॉइंट है वो आता है प्लेन जॉइंट के अंतर्गत, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much. अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो आप उसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे आपका सभी का फ़ायदा हो। Thank you very much.